दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे Zerodha Kite एप्लीकेशन में आप स्टॉक किस तरीके से बाय कर सकते हैं। अगर आपको डिलीवरी के लिए स्टॉक बाय करने हैं तो वो किस तरीके से करने हैं वो डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। अगर चैनल पर नए हो तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, हम यहाँ पे आ गए हैं Zerodha Kite के एप्लीकेशन के ऊपर। यहाँ पे वॉच लिस्ट में मेरे पास कुछ स्टॉक्स अवेलेबल है। अब इसे बाय कैसे करना है? सबसे पहले तो बाय अगर करना है तो आपके पास फंड होना ज़रूरी है। तो आप यहाँ पे फंड्स में जाके ऐड फंड कर सकते हैं, विड्रॉल भी कर सकते हैं। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं। फंड अगर नहीं होगा तो आप स्टॉक बाय नहीं कर सकते, ये फर्स्ट स्टेप है। अभी यहाँ पे देख रहे हो कुछ 1460 के आसपास मेरे पास फंड अवेलेबल है, तो इसमें से मैं स्टॉक खरीदने वाला हूँ। वॉच लिस्ट, जो भी स्टॉक आपको पसंद है वो सबसे पहले आपकी वॉच लिस्ट में ऐड होना चाहिए, उसके बाद ही वो स्टॉक आप बाय कर सकते हो। तो जैसे कि मेरे कुछ यहाँ पे स्टॉक ऐड करके रखे हैं मैंने, आज मैं आपको सेल का ये जो स्टॉक है ये बाय करके दिखाने वाला हूँ, किस तरीके से प्रोसीजर होती है, क्या-क्या फॉलो करना है, सब बताऊंगा। सेल के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे बाय का ऑप्शन मिल जाता है, ब्लू कलर का बटन आपको दबा देना है, बाय यहाँ से आप कर सकते हो। ये स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाएगी। बाय करने से पहले अगर आपको चार्ट एनालिसिस करना है तो सिंपली आप चार्ट के ऊपर जा सकते हो, यहाँ पे चार्ट एनालिसिस कर सकते हो और चार्ट एनालिसिस के बाद आपका स्टॉक बाय कर सकते हो। चार्ट के ऊपर भी बाय का बटन अवेलेबल होता है, अगर आपको यहाँ से बाय करना है तो सिंपली बाय के ऊपर आप क्लिक कर सकते हो। अब बाय की स्क्रीन के ऊपर आपको क्या-क्या ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको regular order, cover order, AMO और आइसबर्ग, ये डिफरेंट टाइप के ऑर्डर देखने के लिए मिलते हैं। आपको हमेशा रेगुलर ऑर्डर सिलेक्ट करना है। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आप कवर ऑर्डर सिलेक्ट कर सकते हैं, बाइंग की प्रोसीजर सेम रहेगी। कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। यहाँ पे आपको क्वांटिटी एंटर करनी है। यहाँ पे प्राइस के ऊपर फिलहाल तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ऐसा क्यों है? क्योंकि हमने टाइप जो है वो मार्केट सिलेक्ट कर रखा है। मार्केट टाइप आप जब सिलेक्ट करते हो तो करंट मार्केट प्राइस के ऊपर आपका स्टॉक बाय हो जाता है, और अगर आप निगोशिएट करना चाहते हो तो आप लिमिट यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे ही मैंने लिमिट सिलेक्ट किया तो यहाँ पे प्राइस मुझे एडिट करने का मौका मिल जाता है और मैं निगोशिएट कर सकता हूँ प्राइस। अब यहाँ पे आपको लॉन्ग टर्म सीएनसी और इंट्राडे एमआईएस दो प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे। लॉन्ग टर्म मतलब होल्डिंग के लिए स्टॉक लेना, जो कि आप डिलीवरी के लिए होल्ड करके रखते हो लॉन्ग टर्म के लिए, वो एक दिन से ज़्यादा आप होल्ड कर सकते हो, एक साल, दस साल, पचास साल, कब तक, जब तक आप रखना चाहते हो रख सकते हो, जब तक कंपनी है तब तक रख सकते हो। इंट्राडे मतलब होता है नौ बज के पंद्रह मिनट के बाद इंटर करना मार्केट में और तीन बज के तीस मिनट से पहले एग्जिट करना, ये होता है intraday. Margin intraday square off, जिसको हम इंट्राडे भी बोलते हैं। इंट्राडे में आपको प्रोसीजर सेम होती है, टाइप वगैरह सेम होते हैं, लिमिट मार्केट वगैरह, लेकिन ये आपको सिर्फ एक दिन के लिए बाय करने का मौका देता है। सिर्फ आप इंट्राडे में बाय कर सकते हो, उसी दिन आपको सेल करना होता है। यहाँ पे आपको मार्जिन मिलता है, यानी कि आप अगर एट्टी फोर रुपीज़ पूरे नहीं देना चाहते तो फाइव एक्स का लेवरेज मिल जाता है। लेवरेज का वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो भी आप जाके देख सकते हो। चौरासी रुपये का स्टॉक अगर सोलह रुपये में लेना चाहते हो तो आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो। अदरवाइज आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग में स्टॉक लेना चाहते हो और आराम से बैठ के प्रॉफिट एंजॉय करना चाहते हो तो लॉन्ग टर्म सिलेक्ट कर सकते हो, जिसमें आपको स्टॉक की पूरी की पूरी प्राइस देनी होती है। अब मैं यहाँ पे 10 क्वांटिटी आपको बाय करके दिखाऊंगा। क्वांटिटी मैंने 10 रखी है। 10 क्वांटिटी के बाद मुझे यहाँ पे पता चलता है कि टोटल पैसे मुझे कितने देने हैं। तो अगर मैं यहाँ पे करूँगा तो आठ सौ अड़तालीस रुपये मुझे यहाँ पे देने हैं टोटल। चार्जेस कितने लगने हैं वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर आपको जीटीटी ऑर्डर लगानी है तो यहाँ पे आप टारगेट स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो, जिसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो मेरा अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो भी जाके आप देख सकते हो। तो ये सारा चीज़ें करने के बाद आपको यहाँ पे स्वाइप टू बाय करना होता है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कवर ऑर्डर के बारे में भी चीज़ बता देता हूँ। अगर आप कवर ऑर्डर सिलेक्ट करते हो तो ये सिर्फ इंट्राडे के लिए होती है, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होती है। और यहाँ पे आप स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो और उसके बाद आपका बाइंग प्राइस, मतलब दो ऑर्डर एक साथ आप लगाते हो, एक तो आपका बाय का ऑर्डर लगा देते हो, एक आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा देते हो। यानी कि आपको इससे ज़्यादा अगर मार्केट गिरेगा तो मुझे ज़्यादा लॉस नहीं होना चाहिए, ऐसा आपका मानना है, तो आप स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा के इंट्राडे में काम कर सकते हो। बाइंग की प्रोसीजर सेम ही होती है। तो हम रेगुलर में बाय करेंगे, लॉन्ग टर्म में बाय करेंगे, दस क्वांटिटी बाय करेंगे, आठ सौ अड़तालीस रुपये में यहाँ पे पे करने वाला हूँ। मैंने यहाँ पे लिमिट प्राइस डाली है एटी फोर पॉइंट एटी। तो लिमिट में हम पहले दिखाएंगे कि लिमिट ऑर्डर लगाने के बाद पेंडिंग ऑर्डर किस तरीके से रहता है। तो स्वाइप टू बाय करेंगे तो ऑर्डर आपका प्लेस हो जाता है, ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है हमारा, सिर्फ प्लेस हुआ है। तो इसको हम थोड़ा क्लोज करते हैं और ऑर्डर्स में जाके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ओपन ऑर्डर में मेरा ये बाय का दस, सेल का दस क्वांटिटी का ऑर्डर पेंडिंग है। क्यों पेंडिंग है? क्योंकि मैंने ऑर्डर लगाया है एटी फोर पॉइंट एटी का और करंट मार्केट चल रहा है एटी फोर पॉइंट नाइन्टी। मतलब जब तक मेरा ये प्राइस नहीं आएगा तब तक मेरा स्टॉक बाय नहीं होगा। अगर आपको चाहिए कि मार्केट के ऊपर ही बाय किया जाए तो इस ऑर्डर को आप मॉडिफाई कर सकते हैं। किस तरीके से करना है तो इसको सिलेक्ट करना है, मॉडिफाई के ऊपर क्लिक करना है। मॉडिफाई करने के बाद आप यहाँ पे मार्केट डायरेक्टली सिलेक्ट कर सकते हो और मॉडिफाई कर सकते हो। सबमिट हो गया है आपका ऑर्डर और एग्जीक्यूट में भी आ गया है। अभी ओपन में कोई ऑर्डर नहीं है क्योंकि ये एग्जीक्यूट हो गया। एग्जीक्यूट में आप देख सकते हो हमारा सेल का ऑर्डर जो है वो बाय हो गया है, बाय कंप्लीट हो गया एट्टी फोर नाइन्टी, थोड़ा हायर प्राइस पे मैंने बाय कर दिया। तो ये सिंपली तरीका होता है बाय करने का। अब जो स्टॉक आपने बाय किया वो कहाँ पे दिखेगा, वो आपको पोर्टफोलियो में जाना होगा। पोर्टफोलियो में आपको होल्डिंग्स में नहीं दिखाई देगा, भले ही मैंने होल्डिंग्स में लिया है लेकिन आज मैंने बाय किया है तो आज ये मुझे यहाँ पे दिखाई देगा पोजीशन में। तो पोजीशन में आप देख सकते हो दस क्वांटिटी यहाँ पे हमने बाय की है, होल्डिंग में लिखा हुआ है, सीएनसी में बाय की है। फिलहाल कोई प्रॉफिट लॉस नहीं दिखाई दे रहा है, पचास पैसे का लॉस दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप स्टॉक जो है वो बाय कर सकते हो Zerodha के अंदर, भले वो इंट्राडे हो भले वो होल्डिंग के लिए हो, सेम प्रोसीजर आपको फॉलो करनी है और इस तरीके से आपको जो है वो ऑर्डर आप एग्जीक्यूट कर सकते हो बाइंग का। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, पूरी प्रोसीजर अच्छे से समझ में आ गई हो। वीडियो के कोई डाउट्स है वीडियो के लिए या फिर कोई भी डाउट्स है तो कमेंट्स में आप मुझे पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।